SBI share price, SBI के शेयरों में दो परसेंट की गिरावट क्यों? अब क्या करें निवेशक? ये है ब्रोकरेज की राय। SBI share price मार्च तिमाही में देश के सबसे बड़े बैंक एसबीआई का मुनाफा मार्केट एक्सपर्ट्स के अनुमान से कहीं अधिक तेजी से बढ़ा। बैंक ने शानदार डिविडेंड का भी ऐलान किया है। हालाँकि आज इसके शेयरों में गिरावट का दबाव दिखा। जानिए यह गिरावट क्यों रही और अब आगे इसके शेयर किस दिशा में चल सकते हैं। SBI share price, देश के सबसे बड़े बैंक एसबीआई के शेयर आज एक्स डिविडेंड हो गए हैं, यानी कि आज या आज के बाद अगर इसके शेयर खरीदते हैं तो इस बार का डिविडेंड नहीं मिलेगा। एसबीआई ने वित्त वर्ष 2023 के लिए प्रति शेयर ग्यारह दशमलव तीन शून्य रुपये यानी एक हजार एक सौ तीस फीसदी के डिविडेंड का ऐलान किया है, जिसकी एक्स डेट आज थी। इसका असर शेयरों पर आज दिखा और दिन के आखिरी में यह बीएसई पर दो दशमलव शून्य सात फीसदी की गिरावट के साथ पाँच सौ अस्सी दशमलव पाँच पाँच रुपये पर बंद हुआ है। आज इंट्राडे में यह बीएसई पर एक भी बार ग्रीन जोन में नहीं पहुँचा और यह पाँच सौ चौरासी दशमलव आठ पाँच रुपये की ऊंचाई तक ही गया था, जबकि नीचे पाँच सौ सतहत्तर दशमलव पाँच शून्य रुपये तक फिसला था। एसबीआई के शेयर होल्डर्स को वित्त वर्ष 2023 का फाइनल डिविडेंड 14 जून को मिलेगा। इसका ऐलान 18 मई 2023 को हुआ था। एसबीआई डिविडेंड हिस्ट्री कैसा रिकॉर्ड रहा है एसबीआई का? एसबीआई ने वित्त वर्ष 2023 के लिए ग्यारह दशमलव तीन शून्य रुपये के फाइनल डिविडेंड का ऐलान किया है। अब इसके डिविडेंड हिस्ट्री की बात करें तो वित्त वर्ष 2001 से लेकर लगातार सिर्फ तीन बार इसने डिविडेंड नहीं दिया है और बाकी सभी वित्त वर्ष में निवेशकों की डिविडेंड से एक्स्ट्रा कमाई हुई है। एसबीआई ने वित्त वर्ष 2022 के लिए सात दशमलव एक शून्य रुपये और वित्त वर्ष 2021 के लिए चार रुपये प्रति शेयर के फाइनल डिविडेंड का ऐलान किया था। उससे पहले लगातार वित्त वर्ष 2018, वित्त वर्ष 2019 और वित्त वर्ष 2020 के लिए बैंक ने डिविडेंड नहीं बांटा था। एसबीआई के शेयर पिछले साल 20 जून 2022 को एक साल के निचले स्तर चार सौ तीस दशमलव आठ शून्य रुपये पर थे। इसके बाद छह महीने में ही यह छियालीस फीसदी से अधिक उछलकर 15 दिसंबर 2022 को छह सौ उनतीस दशमलव छह पाँच रुपये की रिकॉर्ड हाई पर पहुँच गया। हालाँकि फिर शेयरों की तेजी थम गई और इस हाई लेवल से फिलहाल यह सात फीसदी डिस्काउंट पर है। अब आगे की बात करें तो बैंक के लिए मार्च तिमाही मिलीजुली रही, लेकिन ब्रोकरेज इसे लेकर उत्साहित हैं।
निवेशक को लेकर क्या कहते हैं brokerage? Brokerage firm JP Morgan ने 720 रुपए के टारगेट प्राइस के साथ एसबीआई को ओवरवेट रेटिंग दी है। कम प्रोविजन के चलते इसके नेट इनकम को सपोर्ट मिला। वहीं ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी उम्मीद के मुताबिक ही रही। डोमेस्टिक लोन ग्रोथ 16 फीसदी रही, जो ओवरऑल सिस्टम के मुकाबले अधिक रहा। ब्रोकरेज के मुताबिक एसबीआई के साथ मार्च तिमाही में इसके कैपिटल एक्सपेंडिचर में उछाल ही इकलौता निगेटिव पॉइंट रहा। वहीं एक और घरेलू ब्रोकरेज मोतीलाल ओसवाल ने इसे सात सौ रुपये के टारगेट प्राइस पर फिर खरीदारी की रेटिंग दी है। मोतीलाल ओसवाल के मुताबिक एसबीआई के लिए मार्च तिमाही मिलीजुली रही। इसका मार्जिन बढ़ा और प्रोविजन कम हुआ तो दूसरी तरफ हाई ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर के चलते इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट प्रभावित हुआ। लोन बुक में फ्लोटिंग लोन का रेशियो अधिक होने के चलते अगर डिपॉजिट कॉस्ट बढ़ता भी है तो इसके नेट इंटरेस्ट मार्जिन एनआईआई और ओवरऑल अर्निंग्स से सपोर्ट मिलेगा।